दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्यूंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनिस आइडियाज और नए नी जैनकारी के वाला प्रेल नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका हमारी नई वीडियो में दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं हाउ टो स्टार्ट स्लीपर मेकिंग बिजनस के बारे में हवाई चपल बनाने के बारे में हम आपको इस वीडियो में पूरी डिटेल बताएंगे जैसे कि कौन कौन सी मशिनरी की जरूरत होगी कौन सा रौ माटीरियल खरीदना होगा मशीन और रौ माटीरियल का कोश कितना होगा और आप इनको कहां से खरीद सकते हो बिजनर शुरू गनने के लिए कितने पैसे की जरूरत होगी कौन से कौन से lessons लेने पड़ेंगे इन सबी सवालों के जवाब हम इस वीडियो में देने की कोशिश करेंगे और वीडियो के last पे हम आपको सबी suppliers के contact number देंगे जिन से आप machine खरीद के अपना business शुरू कर सकते हो तो जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारा चैनल सब्सक्राइब करें क्यूंकि हम इस चैनल पे लेके आते हैं नए नए बिजनस आइड़ी की सारी जानकारी देते हैं दोस्तों स्लीपर एक ऐसी चीज है जिसको हर कोई यूज करता है चाहे वो गाउं का हो या शाहर का छोटा हो या बड़ा अमीर हो या गरीब तो दोस्तों आप समझ सकते हैं कि इस बिजनस पे कितना स्कोप है और इस बिजनस को करके कई लोग बहुत सारा पैसा कमा रहे हैं और आने वाले दिनों में भी कमाने वाले हैं दोस्तों आपको ये जानकर हैरानी होगी कि हर साल जतने भी जूते चपल बनाए जाते हैं उन में से 15% का ज्यादा प्रोडक्शन इंडिया में ही होता है 15% का मतलब 2000 मिलियन से भी ज्यादा जूते चपल दोस्तों चाइना के बाद हमारे इंडिया दूसरा नमबर पे आता है और हम बहुत से देशों को माल सप्लाई भी कर सकते हैं जैसे कि अमेरिका इंगलाइन्ट, जर्मनी, फ्रांस और भी देशों में माल सप्लाई किया जाता है तो दोस्तों आप भी अपने ब्रैंड के स्लीपर्स बना कर बेट सकते हो एक्सपोर्ट कर सकते हो और अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो तो चलिए जान लेते हैं कि इस बिसनस को शुरू करने के लिए कौन कौन से लेसेंस की जरूरत होगी और कहां कहां से registration कराना पड़ेगा इंडिया में sleeper making बिसनस शुरू करने के लिए सबसे पहले आपको अपनी company के लिए ROC registration करानी होगी ROC का full form है registrar of companies दोस्तों अगर आप छोटे लेवल पे बिसनस start करना चाहते हो तो हम आपको सजेस्ट करेंगे कि आप OPC या LLP फॉर्मेट पे रिजिस्ट्रेशन करें इसके इलावा दोस्तों आपको ट्रेड लेसेंस लेना होगा जिसके लिए आप अपलाई कर सकते हो लोकल म्यूनिसिपल अथॉरिटी के साथ आपको DIC के पास SSI रिजिस्ट्रेशन करवाना होगा और दोस्तों ऐसे मनुफेक्टरिंग प्लांट के लिए आपको पल्यूशन भी भाग से भी परमेशन लेनी पड़ेगी तो दोस्तों ये वो लीगल प्रोसीजर्स है जो आपको करने पड़ेंगे sleeper making business शुरू करने के लिए तो चलिए अब बात कर लेते हैं actual business के बारे में कि आपको कितना machinery खरीदना पड़ेगा और कौन सा कौन सा raw material खरीदना पड़ेगा सबसे पहले बात कर लेते हैं raw material की जो आपको regular basis पे खरीदना पड़ेगा sleepers बनाने के लिए सबसे पहली चीज है rubber sheets दोस्तो slipper का सोल बनाने के लिए इन rubber sheets की ज़रूरत पढ़ती है rubber sheets के उपर dye रखी जाती है उपर से punch किया जाता है जिससे ये चपल की shape में cut जाती है दूसरी चीज है slipper shapes straps slipper straps दोस्तो चपल बनाने के लिए इन straps की भी ज़रूरत पढ़ती है और ये बने बनाए दर्जन के इसाब से मिल जाते है एक machine आती है उसकी मदद से आप बहुत असानी से इनको चपल में लगा सकते हो तीसरी machine है packaging material तो packaging material की ज़रूरत आपको last पे पढ़ेगी जब आपके sleeper बनकर त्यार हो जाएंगे दोस्तो packaging material पर आप अपने हिसाब से खर्चा कर सकते हो आपका packing जितना अच्छा होगा उतनी ही आपकी product market में ज्यादा बिकेगी raw material को आपको regular basis पर खरीदना होगा चलिए अब बात कर लेते हैं कि sleeper making business start करने के लिए कौन कौन सी machines खरीदनी पड़ेगी और कौन सी कौन सी machine क्या काम करेगी सबसे पहली machine है soul cutting machine दोस्तो इस machine का इस्तमाल करके आप rubber की sheet को चपल की shape में काट सकते हो यह machine आप अपने budget के हिसाब से और आपके पास कितनी space available है उसके हिसाब से खरीद सकते हो दूसरी machine है soul drilling machine दोस्तो इस machine का इस्तमाल slipper में hole करने के लिए किया जाता है rubber sheet काटने के बाद जो चपल का shape बनता है उन में तीन hole किये जाते है ताकि उन holes में फित्ता लगाया जा सके तीसरी machine है strap insertion machine दोस्तो इस machine की मदद से आप slipper के hole में असानी से strap डाल सकते हो जिसको फित्ता भी कहा जाता है दोस्तो इस machine की एक खास बात यह है यह बिना electricity से ही चलती है इस machine का इस्तिमाल करके manually फित्ते डालने होते है यह तीन machine जरूरी है sleeper making business शुरू करने के लिए इसके इलावा दो और optional machine होती है वो आप चाहे तो खरीड सकते है पहली machine है sleeper grinding machine दूसरी दोस्तो इस machine को इस्तिमाल करके आप sleeper को proper finishing दे सकते हो जब हम soul cutting machine से rubber को काटते हैं तो वो कटे हुए चपल शेप में नहीं होते उसे शेप में लाने के लिए यह machine मदद करती है दूसरी machine है screen printing machine दोस्तो अगर आप कटी हुई चपल के उपर color करना चाते है या कोई design print करना चाते है तो आप इस machine का इस्तिमाल कर सकते है sleeper के उपर color या design print करने से वो ज्यादा attractive दिखती है और उसकी sale automatically बढ़ जाती है तो दोस्तो इन machine को खरीद कर आप sleeper making business शुरू कर सकते है इसके इलावा आपको एक और चीज की जरूरत पड़ेगी sleeper making die दोस्तो आप जिस भी size की sleeper बना कर बेशते हैं उस size की आपको die खरीदनी होगी for example अगर आप 5 नमबर से 10 नमबर की size की sleeper बेशना चाते हो तो आपको share die खरीदनी होगी दोस्तो हमें लगता है कि हमने वो सारी जानकारी cover कर ली है जिसकी हमें sleeper बनाने के लिए जरूरत होगी तो चलिए sleeper बनाने के लिए का process जान लेते हैं कि इसे बनाया कैसे जाता है सबसे पहले soul cutting machine और die की मदद से rubber sheet को चपल की shape में काट जाता है और चपल में 3 छोटे छोटे hole हो जाती है इसके बाद कटी हुई चपल को proper shape देने के लिए sleeper grinding machine का proper use किया जाता है जिससे चपल पूरी shape में आ जाती है और फिर printing machine से इस कटी हुई चपल पे print किया जाता है यहां फिर जैसा चाहे design बनाया जाता है और रात पर सूखने के लिए छोट दिया जाता है चपल सूखने के बाद soul drilling machine से छोटे छोटे holes को बड़ा किया जाता है ताकि उन में straps लगाई जा सके उसके बाद straps in searcher machine से चपल में straps दाने जाते हैं इससे sleeper पूरी तरह से बन कर त्यार हो जाती है finally इसको बेचा जा सकता है तो दोस्तों आप समझ ही गए होंगे sleeper बनाना कितना आसान है तोस्तों आसान है जासों आसान है जाह काSl clips बाद भाद जा आसान है जाम जाड शान है ऌहे हो इसकार कितना जांद भाद पूँकुक जान है झाल तो दोस्तो अब हम आपको supplier का contact number दे देते हैं जिनसे आप contact करकर नशीन के cost पूश सकते हैं और इनसे मशीन ले भी सकते हैं supplier की details आप सक्रीन पर देख पा रहे होंगे आप इन्हें note कर लीजिये और इनसे contact कर सकते हैं हमें उमीद है दोस्तो आपको ये वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी अगर अच्छा लगा तो वीडियो को like जरूर करें धन्यवाद झाली झाली लगा लगाद